दोस्तों नमस्कार, मैं हूं dr. pradeep प्रसन्न। आप सबका स्वागत है हिंदी की बिंदी channel पर। हिंदी भाषा, हिंदी व्याकरण, हिंदी साहित्य से संबंधित तमाम तरह के तथ्यात्मक टॉपिकों की जानकारी हम इस चैनल के माध्यम से देते हैं। आइए आज नया टॉपिक कुछ सीखते हैं।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो में बना रहे हैं राजस्थान की छतरियां। ये वीडियो राजस्थान में होने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाएंगे उसके अकॉर्डिंग है। यदि आप राजस्थान की RPSC के द्वारा आयोजित प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय श्रेणी के शिक्षक तथा कॉलेज व्याख्याता, पटवार परीक्षा, लिपिक, आरएएस या अन्य प्रकार की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो उसमें आपके लिए लाभप्रद होगी। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन है, यदि आपने हिंदी की बिंदी channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। आइए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। राजस्थान की छतरियां। 84 खंभों की छतरी बूंदी के देवपुरा गांव के निकट स्थित है। इसका निर्माण राव अनिरुद्ध सिंह ने अपने भाई देवा की याद में 1740 में करवाया था। यह 3 मंजिला छतरी 84 खंभों पर स्थित है, इसलिए इसका नाम 84 खंभों की छतरी है और इस छतरी के मध्य शिवलिंग है। मूसी महारानी की छतरी। मूसी रानी की छतरी अलवर के महल के पास सरोवर के किनारे स्थित है। मूसी रानी की छतरी का निर्माण महाराजा बख्तावर सिंह एवं उनकी रानी मूसी की याद में विनय सिंह ने करवाया था। इसकी निचली मंजिल लाल पत्थर एवं ऊपरी मंजिल सफ़ेद पत्थर से बनी है। यह 19वीं सदी के राजपूत स्थापत्य का एक नमूना है। इसे 80 खंभों की छतरी के नाम से भी जाना जाता है। गैटोर की छतरियां। गैटोर की छतरियां जयपुर के पास गैटोर में स्थित हैं। ये छतरियां पंचायन शैली में बनी हैं। ये जयपुर के शाही शमशान स्थल है, जहां जयपुर के राजाओं की छतरियां हैं। ये छतरियां सवाई जयसिंह से प्रारंभ होती हैं। यहाँ जयपुर के सभी राजाओं की छतरियां हैं, सिवाय सवाई ईश्वर सिंह के, जिनकी छतरी चंद्रमहल सिटी पैलेस में है।
सवाई ईश्वर सिंह की छतरियां। सवाई ईश्वर सिंह की छतरियां चंद्रमहल सिटी पैलेस के जयनिवास उद्यान में स्थित है। इसका निर्माण सवाई माधो सिंह ने करवाया था। जसवंत थड़ा। जोधपुर दुर्ग मेहरानगढ़ के पास ही सफ़ेद संगमरमर का एक स्मारक बना है जिसे जसवंत थड़ा कहते हैं। इसे सन 1899 में जोधपुर के महाराजा जसवंत सिंह जी द्वितीय 1888-1895 की यादगार में उनके उत्तराधिकारी महाराजा सरदार सिंह जी ने बनवाया था। जसवंत थड़ा जोधपुर राज परिवार के सदस्यों के दाह संस्कार के लिए स्थान है। जसवंत थड़े के पास ही महाराजा सुमेर सिंह जी महाराज सरदार सिंह जी, महाराजा उम्मेद सिंह जी व महाराजा हनवंत सिंह जी के स्मारक बने हुए हैं। मंडोर की छतरियां। मंडोर जोधपुर में जसवंत द्वितीय के पूर्व के शासकों की छतरियां हैं। यहाँ सबसे बड़ी छतरी अजीत सिंह की है। महासतिया। महासतिया उदयपुर में आहड़ नाम की जगह पर है। महाराणा प्रताप के बाद बनने वाले राजाओं की छतरियां यहाँ पर हैं। यहाँ पहली छतरी महाराणा अमर सिंह की है। देवी कुंड की छतरियां। ये बीकानेर के शाही शमशान स्थल हैं जहाँ बीकानेर के राजाओं की छतरियां हैं। कल्याण सागर के किनारे स्थित इन छतरियों में राय सिंह एवं बीकाजी की छतरियां प्रमुख हैं। केसरबाग की छतरियां। केसरबाग की छतरियां बूंदी में स्थित है। ये बूंदी के शाही शमशान स्थल हैं जहां बूंदी के राजाओं की छतरियां हैं। अन्य प्रमुख छतरियां राणा प्रताप की छतरी चावंड के निकट बाड़ोली गांव में, चेतक की समाधि हल्दी घाटी के निकट बलीचा गांव में, रैदास की छतरी चित्तौड़गढ़ दुर्ग में, मामा भांजा की छतरी मेहरानगढ़ दुर्ग में, उड़ना राजकुमार की छतरी कुंभलगढ़ दुर्ग में, दुर्गादास की छतरी उज्जैन के निकट शिप्रा नदी के तट पर, 32 खंभों की छतरी रणथंभौर दुर्ग में, जैत सिंह की याद में, बोहरा भगत की छतरी करौली के कैला देवी मंदिर के पास, मूमल की मेड़ी लोद्रव में काक नदी के तट पर, राजकुमारी मूमल भाटी वंश की याद में, नटनी का चबूतरा पिछोला झील के किनारे उदयपुर में, जोगीदास की छतरी उदयपुर वाटी झुंझुनू में भित्ति चित्रण के लिए प्रसिद्ध है।
तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो राजस्थान की प्रमुख छतरियों का संक्षिप्त एक विवरण। वीडियो आपको अच्छी लगी होगी ऐसी हमें आशा है। वीडियो आपने पूरी देखी, आप इससे लाभान्वित होंगे ऐसी हमें पूर्ण उम्मीद है। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है तो आप कमेंट्स के माध्यम से पूछिए, हम उसका समाधान करने की कोशिश करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। वीडियो के अंत में चार पंक्तियां आपकी प्रेरणा के लिए, आपको उत्साहित करने के लिए। शुक्रिया।
खुददारी के आंगन में जब लाचारी का पौधा हो, महंगाई के आलम में जब बेरोजगारी का बोझा हो, कैसे कहें सत्य, ईमान और नैतिकता अभी जिंदा है, धर्म कर्म को व्याख्यायित करते जब यहाँ ओझा हो।